इस्राइल हिजबुल्ला की जंग में यमन का हूती, सीरिया और इराग के प्रतिरोधी समू इस लडाई में कूत पड़े हैं लेकिन इस्राइल की इस जंग को लेकर एक खूफिया रणनेती है जिसे पूरे मिडिलीस्ट का समी करण बदल सकता है दरसल मिडिलीस्ट में इरान ने इस्राइल के लिए एक जाल बिचाया है जिसमें तेलवीव बुरी तरब हस चुका है लेकिन अब ऐसा लग रहा है कि इस्राइल की ये चाल काम्याब हो रही है क्योंकि लेबनान में इरानी दूतावास ने कहा कि आईडियेफ ने बेरूत में जो हमला किया है वो गेम चेंजिंग उकसावा है जिसका नतीज़ा इस्राइल को भूगतना पड़ेगा एक बार फिर से इस्राइल ने घनी आबादी वाले इंगलाकों में खोनी नरसंगार करके अपनी जूटे तरकों को न्यायोचित ठहराने की कोशिश की है इसमें कोई शक नहीं है कि यह निंदनी यह अपराद और लापरवा व्यवहार एक कंभीर वृद्धी का प्रतिनिधित्व करता है जो खेल के नियमों को बदलता है और इसके अपरादी को उचित रूप से डंडित और अनुशासित किया जाएगा वहीं हिजबुल्ला ने इन हमलों को लेकर कहा कि बेरूत के दक्षणी उपनगरों में नागरिक भवनों में हत्यारों या हत्यारों के भंडार की मौझूदगी के बारे में इसराइली कबजे के जूटे दावों का खंडन करता है आपको बता दे कि आईडियाफ ने 27 सितंबर 2024 को लेबनान में 30 से जादा हवाई हमले किये थे जिन में से अभी तक 700 लोगों की जान चली गई है जबकि 3000 से जादा घायल हुए है वहीं इरान के विदेश मंत्री ने इसराइल के पीम बेंजामिन नितन्याहो को दो टूक कह दिया है इरान के विदेश मंत्री अब्वास अराक्ची ने कहा हम इसराइल के प्रधान मंत्री बेंजामिन नितन्याहो की घ्रिणे धमकियों की तीखी निंदा करते हैं इनोंने संयुक्त राश्ट्र के संबोधन में चेतावनी दी थी कि उनका देश इरान पर हमला करने में सक्षम है। ये अतिहासिक शर्म की बात है कि हाई प्रोफाइल हत्यारा संयुक्त राश्ट्र में आने और अपने घ्रिणे जूत और अन्य राज्यों पर आक्रमण करने और अधिक लोगों को मारने की अपमान जनक धंकियों के साथ महासभा को जहर देने की हिम्मत करता है। आपको बता दे कि इरान के इस बयान से पहले इसराइली पीम बिंजमिन नेतन्याहू से युक्त राश्ट्र को संभोधित करने कहे थी जहांपर उन्होंने खुले तोर पर इरान पर हमले की धंकी दी थी लेकिन बड़ी बात ये है कि इरान अभी तक सीधे तोर पर इस यु बिहोरी है